नमस्कार दोस्तों, मैं रितेश मिशन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोग को स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसे कि आप लोग को पता है कि आज हो गया 25 दिसंबर, ठीक है, और आज से जो है आप लोगों के लिए फाउंडेशन बैच यानी कि बेसिक्स से एग्जाम लेवल तक का जो है ये बैच है, और ये जो बैच है बहुत ही ज़बरदस्त बैच होने वाला है, ठीक है। इसका जो है इस बैच के बारे में इसका सिलेबस क्या होता है आपको पीछे जो है एक लेक्चर होगा, इसी एप्लीकेशन पे आपको जो है मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ पे आपको जो है ये बताया गया होगा कि आखिर सिलेबस क्या है, यानी कि इसको जो है आप इस जो जो ये बैच है, ठीक है, ये जो है बैच जो 25 दिसंबर 2023 से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, और ये जो है लाइव क्लास होगा। आज का ये पहला जो है डेमो क्लास है आप लोगों के लिए, और आप यहाँ पे आप समझ पाएंगे कि आखिर ये जो डेमो क्लास है, इस डेमो क्लास में जो है क्वेश्चन का बनाने का तरीका, ठीक है, क्वेश्चन का लेवल, और इसमें जो है हम तीन डेमो क्लास आपको देंगे, ठीक है, और तीनों डेमो क्लास करने के बाद जो आप बैच को आसानी से आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और ये अगर परचेज कर देंगे तो विश्वास रखिए कि ये जो है आप बेसिक से लेके आपको जो है एडवांस लेवल तक कॉन्सेप्ट के साथ जो है आपको कंटेंट दिया जाएगा, ठीक है। यदि आप इस बैच को अगर आप बहुत ही आसानी से जो है ना आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं, अगर इस बैच को पूरे अगर कंप्लीट करते हैं तो एक भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में जो है आपसे नहीं फंसेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं थोड़ा सा जो है इसको इन्फॉर्मेशन हम आपको दे देते हैं कि आखिर ये बैच जो है इसमें क्या क्या आपको है, जो पीछे क्लास में एक आपको जो है बता भी चुके हैं, ठीक है। जैसे आप देखेंगे कि मैथ का जो है ये मैथ का जो है ये फाउंडेशन बैच है, ठीक है। मैथ का कौन सा बैच है, ये फाउंडेशन बैच, और ये जो बैच जो है आपको मिलने वाला है कौन सा बैच होगा, ये लाइव क्लास होगा, ठीक है। कैसा होगा क्लास, ये लाइव क्लास स्टार्ट हो रहा है, और आज आज जैसे आप देख रहे हैं कितना है, तो 25 दिसंबर 2023 है, ठीक है। आज से जो ये बैच स्टार्ट होगा, लेकिन आपको जो है ये तीन तीन जो डेमो क्लास मिलेगा ये आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। इस तीनों डेमो क्लास को आप देखने के बाद जो आप आसानी से आप जो है समझ पाएंगे कि आखिर हमको ये बैच लेना है या नहीं लेना है। और आज से जो है आप इस बैच को परचेज कर लेंगे तो आपको 50% का डिस्काउंट दिया जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि आखिर इसमें देखते हैं कि ये जो बैच है किसको ध्यान रखिए, यानी किन किन एग्जामों को ध्यान रखते हुए इस बैच को डिजाइन किया गया है। तो जैसे आप देख रहे हैं कि ऑल जो है Competitive Exams होगा, ठीक है। इसकी जो हमारी फैसिलिटी है, ठीक है, इस बैच की जो फैसिलिटी है वो हम आपको बता चुके हैं। यदि आप, ठीक है, यदि आप जो है जितना जल्दी हो सके उतना जो अगर आप जल्दी एडमिशन अगर ले लेते हैं आपको जो है 50% का डिस्काउंट जो है मिला आ, मिल जाएगा। इस बैच का जो फी रखा गया, क्योंकि लाइव बैच है तो इस बैच को आपको जो है पंद्रह सौ रुपया फी रखा गया है, ठीक है। और उसमें जो है आप 50% डिस्काउंट के साथ जो है चार सौ उनचास रुपया में जो है आप अगर आप 31 दिसंबर तक तीन दिनों का जो डेमो क्लास है, इस डेमो क्लास करने के बाद जो है अगर आप जो है इस बैच को आप परचेज कर लेते हैं 31 दिसंबर तक, ठीक है। ये जो है उसे 24 दिसंबर तक था, लेकिन ये आप लोग को जो है ये डिस्काउंट जो है आगे बढ़ा दिया गया है इकतीस दिसंबर तक और उसके बाद जो आपको नहीं बढ़ेगा। और ये जो है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट होके मात्र जो है सात सौ उनचास रुपया में आप इस बैच को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप एप्लीकेशन अभी तक आप डाउनलोड नहीं किए हैं प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करके जो है ना इस बैच को परचेज कर लेंगे। अगर किसी भी तरह का कोई परेशानी होती है तो आप जो है संपर्क कर सकते हैं nine seven zero nine seven one three eight four zero या seven nine nine two two five eight four double two पे जो आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज का पहला जो है डेमो क्लास है और इसको देखिए, इसमें जो है क्वेश्चन किस टाइप का दिया हुआ है। जैसे आप देख रहे हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये क्या है समझिए आप। सबसे पहला क्वेश्चन ये जो है आपका नंबर सिस्टम का है और इसका पहले हम आपको कॉन्सेप्ट समझाते हैं और ये जो है कॉन्सेप्ट समझाने के बाद जो है फिर आपको जो है ये क्वेश्चन आपको बता दिया जाएगा। सबसे पहले अगर देखेंगे आप यहाँ पे तो ये क्या है कि ये जो क्वेश्चन जो है ये है आपका नंबर सिस्टम का, वो भी है रिमाइंडर थ्योरम, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या दिया गया समझिए। क्वेश्चन में यह है कि यदि क्वेश्चन ये है कि यदि सत्रह के पावर 200 को अगर हम 18 से भाग देंगे, ठीक है, यानी 17 के पावर 200 को 18 से भाग दिया जाएगा तो शेषफल क्या रहेगा, ठीक है, यानी शेषफल जो रहेगा वो कितना रहेगा। फर्स्ट ऑप्शन दिया गया कितना सत्रह, सेकेंड है सोलह, थर्ड है एक और फोर्थ कितना है दो है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर को बताने से पहले हम आपको जो इसका क्या करते हैं कॉन्सेप्ट समझा देते हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्या है पहले ये आप समझ लीजिए। तो कॉन्सेप्ट पे हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। मेरा जो उद्देश्य है ना, ठीक है, हमेशा जो है कॉन्सेप्ट को समझाना। आखिर कॉन्सेप्ट क्या है इसको आप समझिए। रिमाइंडर थ्योरम में क्या होता है कि जब अगर कोई भी नंबर दिया गया, ठीक है, और उसके जो है उस नंबर से कोई भी नंबर से अगर हम भाग देते हैं तो देखना ये है, जैसे कि आप देखेंगे, जैसे मान लेते हैं कि अगर ए के पावर जो है ना, जैसे मान लेते हैं कि ए के पावर जो है ना एन है, ठीक है, और इसमें जो है जैसे मान लेते हैं अगर बी से अगर हम भाग देते हैं, ठीक है, इसका जो है कहेगा रिमाइंडर क्या होगा, तो समझिए यहाँ पे जैसे मान लेते हैं कि कोई संख्या ए है, इसमें भाग देते हैं तो ऊपर वाला मान देखना ये है, ये ऊपर वाला जो मान होना चाहिए ना, ये जो है या तो इससे एक ज्यादा होना चाहिए, ठीक है, या या जो है अगर इससे ए से भाग देते हैं तो ये ऊपर वाला जो मान होना चाहिए ना, ये एक इससे जो है एक कम होना चाहिए, ठीक है। यानी कि जो है जिस नंबर से हम भाग दे रहे हैं ना, ये ऊपर वाला मान जो है ना उससे एक ज़्यादा होना चाहिए या एक जो है कम होना चाहिए, ठीक है। तो अगर जो है कम या ज़्यादा होगा तो क्या होगा कि अगर ए के पावर जो है ना अगर एन हो, ठीक है, लेकिन कंडीशन ये है, एक मिनट, अगर इस पे जैसे हम जो है ना भाग देते हैं तो कंडीशन यहाँ पर ये है कि यदि n, ठीक है, यदि n जो है अगर सम संख्या हो, ठीक है, n क्या हो, सम संख्या हो तो क्या होगा। उसके बाद अगर n जो है अगर विषम संख्या होगा तो क्या होगा, ठीक है, n जो है ये विषम संख्या होगा तो क्या होगा, ठीक है। उसके बाद जैसे देखते हैं कि अगर a से अगर भाग देते हैं उसके पावर एक है, मतलब a माइनस मतलब a से भाग देते हैं तो a माइनस वन के पावर कितना है, अगर n है, लेकिन यहाँ पे कंडीशन ये है कि अगर n जो है अगर सम संख्या होगा तो क्या होगा, सम संख्या होगा तब क्या होगा, यदि n जो है अगर विषम संख्या होगा तो क्या होगा, n जो है विषम संख्या होगा तो क्या होगा, ठीक है। ये जो है आपको देखना है। जैसे एग्जाम्पल आप देखेंगे तो जैसे यही क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, इसी क्वेश्चन को अगर हम देखते हैं, क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चन जैसे आपको ये है कि सत्रह के पावर कितना, सत्रह के पावर कितना है, दो सौ है, ठीक है। इसको भाग देना कितना से, अठारह से। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर ये जो है जिस नंबर से हम भाग दे रहे हैं, ठीक है, जिस नंबर से हम भाग दे रहे हैं तो ऊपर वाला जो मान जो है ना क्या है कि इससे एक कम है, यानी कि जिस नंबर से हम भाग दे रहे हैं तो जिस नंबर में वो नंबर जो है इससे क्या है कि एक जो है ना कम है। तो ध्यान देना है कि अगर एक कम है, अगर सत्रह में अगर अठारह से भाग देंगे तो कितना आएगा, माइनस में वन आएगा, ठीक है, कितना आएगा, माइनस वन में, मतलब माइनस में वन आएगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये जो है दो सौ है, ठीक है, और ये जो हम अठारह से भाग दे रहे थे तो सत्रह में अगर अठारह से भाग देंगे तो माइनस कितना आएगा, रिमाइंडर एक आएगा, और एक माइनस वन के पावर कितना है तो दो सौ है। तो ध्यान रखिएगा कि अगर जो है माइनस वन के पावर अगर कोई भी सम संख्या हो, ठीक है, माइनस वन के पावर जो है अगर कोई भी अगर सम संख्या हो तो रिमाइंडर जो क्या होता है कि रिमाइंडर हमेशा जो है प्लस में होता है, ठीक है, प्लस में क्या होता है, ये एक होता है। लेकिन अगर यहाँ पे देखेंगे कि अगर रिमाइंडर अगर प्लस में आ रहा है, रिमाइंडर क्या आ रहा है प्लस में, लेकिन ऊपर वाला मान जो है अगर विषम हो, ठीक है, ऊपर वाला मान जो है विषम हो या सम हो, ठीक है, ऊपर वाला मान क्या हो, विषम हो या सम हो, हमेशा क्या हो जाएगा, रिमाइंडर जो है प्लस में ही आएगा। लेकिन अगर इसी में देखेंगे, इसी में देखेंगे कि अगर जो है रिमाइंडर माइनस वन है और इसके ऊपर जो है कोई अगर विषम संख्या अगर आ जाता है, ठीक है, क्या आ जाता है, यदि विषम संख्या आ जाता है तो रिमाइंडर हमेशा जो है क्या होगा, माइनस वन होगा। तो इसको जो है आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट जो है ये ध्यान रखना है आपको।
और इस टाइप क्वेश्चन जो है ना आसानी से आप बना सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे क्वेश्चन क्या था कि यदि सात सत्रह के पावर दो सौ को अगर अठारह से अगर हम भाग देते हैं तो रिमाइंडर जो है क्या होगा, इसका आंसर बताना है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सत्रह से क्या कर रहे हैं कि सत्रह में अगर अठारह से भाग दे रहे हैं रिमाइंडर कितना आ रहा है माइनस वन, और माइनस वन के पावर अगर कितना है ये दो सौ क्या है सम है, तो दो सौ अगर सम है तो माइनस वन के पावर अगर कोई भी सम हो, माइनस वन के पावर कोई भी अगर सम संख्या हो तो रिमाइंडर कितना हो जाएगा, तो रिमाइंडर वन होगा। तो यानी कि इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए हो जाएगा। लेकिन इसी क्वेश्चन में, ठीक है, इसी क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे कि रिमाइंडर अगर जो है यहाँ पे माइनस में माइनस वन के पावर अगर विषम संख्या आ जाता, ठीक है, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पे माइनस वन है और इसके पावर जैसे मान लेते हैं सत्ताईस, सत्ताईस क्या है विषम संख्या, तो रिमाइंडर क्या होगा माइनस में होगा। और एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा कि रिमाइंडर कभी भी जो माइनस में नहीं होता है। जब रिमाइंडर अगर आपको माइनस में अगर आ जाए तो क्या करना है कि जिस नंबर से हम भाग दे रहे हैं ना, ठीक है, उसमें से बस उसको घटा लेना। जैसे इसमें अगर देखेंगे हम, यहाँ ध्यान दीजिए, ठीक है, जैसे अगर माइनस वन में रिमाइंडर आ, आ रहा है तो हम किससे भाग दे रहे थे, मान लेते हैं सत्रह अठारह से भाग दे रहे थे, तो अठारह में क्या करना है कि एक जो है माइनस कर लेना है, कितना हो जाएगा ये, फिर ये सत्रह आंसर हो सकता था। कब हो सकता था ये, ठीक है, कब हो सकता था, जब रिमाइंडर माइनस वन के ऊपर कोई अगर विषम संख्या आता, ठीक है, यहाँ पे बता दिए जब माइनस वन के पावर अगर कोई भी विषम संख्या आता तो रिमाइंडर क्या आता, माइनस वन। और हमेशा ध्यान रखना है कि रिमाइंडर जो है कभी भी माइनस में नहीं आता है। जब रिमाइंडर माइनस में नहीं आएगा, ठीक है, तो क्या करना है आपको जिस नंबर से भाग दे रहे हैं उसमें क्या करना उसको घटा लेना। उम्मीद करते हैं कि आपको क्वेश्चन जो है ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है समझिए यहाँ पे। अगला क्वेश्चन जो आपको दिया गया है, अगला क्वेश्चन ये है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या, यानी कि वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसके द्वारा संख्याओं को यानी सोलह सौ सत्तावन तथा दो हजार सैंतीस को भाग देने पर क्रमशः जो है छः तथा पाँच शेष रहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसके द्वारा जो है संख्याओं यानी सोलह तो अगर संतावन तथा दो हजार सैंतीस को अगर हम भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, तो रिमाइंडर जो है छः तथा पाँच बचेगी, ठीक है। तो आपसे पूछा यह जा रहा है कि आखिर वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन है, तो क्वेश्चन ये समझ लेना है कि आखिर क्वेश्चन जो है किस चैप्टर का है और ये जो है कैसे क्वेश्चन बनेगा। क्वेश्चन में ये दिया गया है कि बड़ी से बड़ी संख्या बताना है, यानी कि वह बड़ी से बड़ी संख्या बताना है जिसे वह बड़ी से बड़ी संख्या बताना जिसके द्वारा जो है अगर हम जो है सोलह सौ संतावन और जो है कितना दो हजार जो है सैंतीस में भाग देंगे तो क्रमशः, क्रमशः का मतलब होता है पहले इसका रिमाइंडर बचेगा छः और इसका रिमाइंडर कितना बचेगा पाँच बचेगा। तो इस तरह का क्वेश्चन को आप कैसे बना सकते हैं तो समझाते हैं हम आपको कैसे बनाएंगे, ठीक है। जब भी अगर किसी क्वेश्चन में ध्यान देना है, कॉन्सेप्ट समझिए कि ये है एलसीएम और एचसीएफ का क्वेश्चन। जब अगर किसी क्वेश्चन में, जब भी किसी क्वेश्चन में अगर बड़ी से बड़ी संख्या पूछा जाए, बड़ी से बड़ी संख्या, ठीक है, पूछा जाए तो इसका मतलब क्या करना है, उसका एचसीएफ लेना है, ठीक है। क्या करना है, उसका एचसीएफ लेना है। जब अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि छोटी से छोटी सी छोटी संख्या, ठीक है, छोटी सी अगर छोटी संख्या अगर आपसे पूछे क्या करना है, उसका एलसीएम लेना है, ठीक है। तो एचसीएफ और एलसीएम का मतलब आप पढ़े होंगे। एलसीएम क्या होता है, एलसीएम का मतलब होता है लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी सबसे जो है छोटा मान जो सब में क्या होना चाहिए, ठीक है, तो सब में जो है वो कॉमन होना चाहिए, ठीक है। और एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है, यानी कि वह सबसे बड़ा मान जो सब में क्या होना चाहिए, कॉमन यानी कि फैक्टर होना चाहिए उसका, और वो भी फैक्टर होना चाहिए, ठीक है। देखिए इस तरह क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, तो कॉन्सेप्ट ये है कि जब किसी क्वेश्चन में ये कहे कि बड़ी से बड़ी संख्या तो एचसीएफ होगा और छोटी छोटी संख्या तो क्या हो जाएगा, ये एलसीएम हो जाएगा। तो क्वेश्चन क्या कर रहा है तो समझिए, क्वेश्चन ये कर रहा था कि वह बड़ी से बड़ी संख्या बताना है जो सोलह सौ संतावन में अगर भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, छः बचेगा। उसके बाद जब दो हज़ार जो है दो हज़ार अगर सैंतीस में अगर भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, पाँच बचेगा। तो जब भी अगर रिमाइंडर जो बच रहा है ना उसको क्या करना, पहले घटा लेना है, ठीक है। इसको अगर घटाएंगे कितना आ जाएगा, सोलह सौ इक्यावन आ जाएगा। इसको अगर घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, ये दिया जाएगा दो हजार कितना, बत्तीस आ जाएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा, दो हजार बत्तीस। अब एचसीएफ इसका क्या करना है कि का जो है ना क्या करना है इसका एचसीएफ, ठीक है, क्या निकालना है इसका, इसका जो है एचसीएफ निकालना है। क्या निकालना है इसका, एचसीएफ। और आपको पता होना चाहिए कि एचसीएफ हम कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। एचसीएफ निकालने का बहुत सारा विधि है, जैसे आप भाग विधि से निकाल सकते हैं जो बचपन में पढ़े होंगे। उसके बाद जो है आप जो ना फैक्टर विधि से निकाल सकते हैं एचसीएफ, या फिर सबसे आसान तरीका होता है डिफरेंस विधि, ठीक है, मतलब अंतर से आप क्या कर सकते हो उसको निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालेंगे, इसके दोनों का बीच का अंतर लेते हैं, ठीक है, दोनों का बीच का अंतर एचसीएफ होता है, या अंतर का फैक्टर जो होता है ना वो क्या होता है, एचसीएफ होता है। और इसको घटाएंगे तो दो में से एक गया तो एक आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद तीन, तीन में से पाँच तो जाएगा नहीं, तेरह में से पाँच गया तो कितना हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा, ये बचेगा नौ, और नौ में से जो है छः गया तो कितना हो गया, तीन हो जाएगा, यानी कि तीन सौ इक्यासी, ठीक है। यानी कि जो है कितना हो जाएगा, तीन सौ इक्यासी इसका एच सी एफ होगा, या नहीं तो क्या हो जाएगा, इसी का जो है फैक्टर, ठीक है, इसी का क्या हो जाएगा, फैक्टर। फैक्टर आपको जब हम जो है ना नंबर सिस्टम पढ़ाएंगे तो आपको बता देंगे कि फैक्टर क्या होता है, ठीक है। यानी कि एच सी एफ जो होता है ना, ये दोनों नंबर का अंतर होता है या उसी का फैक्टर होता है। फैक्टर का मतलब होता है उसका क्या, गुणनखंड होता है, ठीक है। यानी कि आप देखेंगे कि तीन सौ इक्यासी का फैक्टर कौन है, तो तीन सौ इक्यासी का फैक्टर जो है, यानी कि तीन सौ इक्यासी को कौन इसमें डिवाइड कर देगा, ये तो डिवाइड करेगा नहीं, ठीक है, ये भी करेगा नहीं। अब इसको देखते हैं सात से, तो सात से बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, यानी कि इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए अगर एक सौ सत्ताईस से अगर हम भाग दें कितना से, तीन सौ इक्यासी में, फैक्टर का मतलब होता है कि इसको ना डिवाइड कर दे। इसको अगर हम जो ना तीन से अगर लगाते हैं तो तीन आ, कितना हो जाएगा, सत्या इक्कीस, तीन दूना छः, छः दो आठ, ठीक है, और तीन एकम तीन, ठीक है। ये पूरा पूरा क्या हो जाएगा, पूरा पूरा कट गया, यानी कि तीन बार में क्या कर रहा है, तीन बार में इसको डिवाइड कर रहा है। तो यानी कि इसका मतलब हो गया कि या तो इसका एच सी एफ होता है इसका, ठीक है, अंतर मतलब अंतर जो है एच सी एफ होगा, या नहीं तो उसी का जो ना क्या होगा, ये फैक्टर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन जो आपको समझ में आ गया होगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। साथ में आप लोग जो है कॉन्सेप्ट को जो है ना लिखते जाएंगे तो आपको ना समझने में फिर आगे जो है दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन क्या है समझिए। क्वेश्चन नंबर तीन ही बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस पैटर्न क्वेश्चन किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो आपसे क्वेश्चन जो है पूछा ही जाएगा। आप यहाँ पे क्वेश्चन पहले देखिए, क्वेश्चन दिया गया यदि शून्यतर एक्स के लिए x square minus four x minus one अगर बराबर जीरो दिया गया है तो आपसे पूछा जा रहा है कि x square plus one by x square का जो है मान क्या होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, ठीक है, इसका जो मान होगा ये क्या होगा ये आपको बताना है। तो देखिए इसका कॉन्सेप्ट प्लेस समझिए, कॉन्सेप्ट क्या है। देखिए इसका कॉन्सेप्ट ये होता है कि जैसे आप देखेंगे तो आपको क्या करना है कि इसको जो है तोड़ना है, क्योंकि आप जानते हैं अगर उसको अगर देखेंगे, ठीक है, जैसे आप देखेंगे प्लीज कॉन्सेप्ट देखिए कि a प्लस बी का, ठीक है, a प्लस बी का अगर होल स्क्वायर अगर देखेंगे तो a प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, तो उसी फॉर्मेट पे इसको तोड़ना है। जैसे आप देखेंगे कि a प्लस जो है b का होल स्क्वायर क्या होता है, ये होता है ए स्क्वायर प्लस जो है बी स्क्वायर और प्लस क्या होता है टू ए बी होता है, ठीक है। लेकिन उसको अगर आप देखेंगे a माइनस बी का होल स्क्वायर तो क्या हो जाएगा, तो ए स्क्वायर माइनस टू ए बी और प्लस क्या होता है ये बी स्क्वायर होता है, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन को बनाने के लिए आपको ये फार्मूला की जरूरत पड़ेगा, कैसे पड़ेगा तो यहाँ पे समझाते हैं। जैसे मान लेते हैं कि इसी को अगर हमको तोड़ना है, ठीक है, ये मान लेते हैं ए है और ये क्या है बी है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया तो क्या हो जाएगा A square plus B square और प्लस क्या टू ए और ये बी हो जाएगा और बराबर कितना, ठीक है, इसको रहने देते हैं अभी। इसको अगर काटेंगे तो ये सी ए पूरा कैंसिल हो गया। अगर इसको बराबर अगर हम जीरो कर देते हैं क्या हो जाएगा ये, तो इसको अगर हम जो है ना देखिए, जैसे कि अगर आपको दिया हुआ है कि ए बट मतलब एक्स बटा ए मतलब एक्स प्लस एक बटा एक्स, तो इसको अगर स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर और प्लस कितना A square plus B square और प्लस में कितना टू ए और ये बी हो जाएगा। इसको इसको काट लेंगे हम, ठीक है, जब अगर काट लेंगे तो क्या हो जाएगा कि अगर आपको जो है निकालना है किसका मान, जैसे मान लेते हैं अगर इसका मान निकालना है तो आप क्या करेंगे, लिख सकते हैं कि x square plus one by कितना एक्स स्क्वायर, और ये जो है इसको उठा के अगर हम ये जो है ये से कट गया और कितना हो जाएगा ये दो। आप ये देख रहे हैं कि दो क्या है प्लस में, इसको इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा ये माइनस में हो जाएगा, यानी कि x प्लस जो है वन बाय एक्स स्क्वायर और माइनस में कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, ठीक है। ये डायरेक्ट आपको क्या है ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है कि अगर कोई क्वेश्चन में अगर x square plus one by x square अगर पूछे, ठीक है, इसका मान, तो रेट क्या होता है कि one x plus one by x का स्क्वायर माइनस क्या होता है ये टू होता है, ठीक है। लेकिन ये किस पे आ गया, तो ये तो आ गया इस पे, लेकिन इसको अगर आप देखेंगे जैसे मान लेते हैं कि x minus one by x square का अगर आपको मान इस पे बैठाएंगे तो a माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, a माइनस क्या हो जाएगा ये b का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो देखेंगे कि एक्स स्क्वायर, ठीक है, मतलब ए स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा ये ए स्क्वायर प्लस जो है बी स्क्वायर, ठीक है, ए स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा बी स्क्वायर और माइनस में क्या हो जाएगा टू ए और ये क्या हो जाएगा बी हो जाएगा। इसको अगर आप देखेंगे तो ये तो ये कट गया, ठीक है। तो अगर आपको कभी कभी क्या करेगा कि इसका मान डायरेक्ट आपसे पूछ दिया जाएगा, ठीक है, तो मतलब x square plus one by x square का मान क्या होगा, तो इसको आप लिख सकते हैं यहाँ पे, जैसे आप देख रहे हैं कि एक्स स्क्वायर प्लस जो है वन बाय अगर एक्स स्क्वायर का मान पूछेगा तो क्या हो जाएगा, तो इसको अगर जो है इसको अगर हम उस साइड अगर ले जाएंगे, इसको अगर उस साइड ले जाएंगे तो ये प्लस है तो क्या हो जाएगा ये, इसको डायरेक्ट आप लिख सकते हैं x minus one by x का स्क्वायर और प्लस में कितना हो जाएगा, तो प्लस में जो है टू हो जाएगा। तो इसको आप ध्यान रखिएगा कि पहला पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है कभी क्या करता है, और दूसरा पॉइंट ये रखना है, इसमें करता है क्या है आपको समझा देते हैं।
देखिए इसमें करता क्या है कि डायरेक्ट आपको क्या करेगा कि मतलब जो है आ, x plus one by x का मान दिया हुआ रहेगा, पूछ देगा एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, ठीक है। या फिर कभी क्या करेगा कि x minus one by x का मान दे देगा, डायरेक्ट पूछ देगा कि x square plus one by x square का मान क्या होगा। तो इस पे जो है आप आसानी से इसको बना सकते हैं। जैसे ये क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, फास्ट में जो है आप लोग इसको नोट कर लीजिए। देखिए इसको अगर हम देखेंगे क्वेश्चन दिया क्या है, तो क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि इस फॉर्मेट पे नहीं दिया हुआ। जैसे क्वेश्चन क्या कैसे रहता है तो समझाते हैं हम आपको, ध्यान दीजिए आप। जैसे आपको दे देगा कि x minus one by x बराबर पाँच दिया हुआ है, तो पूछ देगा आपसे कि एक्स स्क्वायर और प्लस वन बाय जो है ना एक्स स्क्वायर का जो मान होगा वो क्या होगा, ठीक है। डायरेक्ट इसका क्या करता है स्टूडेंट, फार्मूला रट लेता है, रटना नहीं है यहाँ पे जो है आपको समझना है। अगर एक समझ गए ना तो आसानी से क्वेश्चन को आप कैसे भी क्वेश्चन घुमाएगा तो आराम से उसको आप बना सकते हैं, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है तो लेकिन इसमें देख रहे हैं कि ये आपको इस फॉर्मेट पे दिया हुआ, लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं कि इस क्वेश्चन में क्या है कि ये फॉर्मेट पे नहीं दिया गया, डायरेक्ट दे दिया है कि x square minus four x minus one बराबर अगर जीरो है, आपको इसको जो है चेंज करना है, या तो x minus one by x पे या x plus one by x पे चेंज करना है। तो कैसे करेंगे तो समझाते हैं हम आपको। तो देखिए क्वेश्चन क्या है समझिए पहले। क्वेश्चन में आपको सीधा दिया हुआ है कि एक्स स्क्वायर माइनस कितना फोर एक्स माइनस वन बराबर कितना जीरो दिया गया। तो आपको इसको जो चेंज करना है, या तो चेंज करना है x plus one by x के फॉर्मेट पे, या चेंज करना है x minus one by x के फॉर्मेट पे। तो कैसे चेंज करेंगे तो यहाँ पे आप समझ समझिए क्या करते हैं कि दोनों साइड जो है ना, दोनों साइड हम क्या करते हैं x से भाग देते हैं। भाग किससे देना है, तो भाग यहाँ पर इससे देना है कि जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये x के पावर टू है, तो ठीक है ऐसा नंबर से भाग देना ताकि ये पूरा ना कट जाए। इसको अगर हम देखते हैं कितना से भाग देके, तो इसको अगर हम x से भाग देते हैं, ठीक है, सब में अगर हम x से भाग दे देते हैं तो ये तो कितना हो जाएगा, इधर तो जीरो ही हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा, ये ये जो है ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा, तो x minus one by x और माइनस कितना फोर बराबर कितना, ये हो जाएगा जीरो। लेकिन x minus one upon x बराबर अगर हम रखेंगे तो इसको उठा के इधर ले जाए तो क्या हो जाएगा, ये प्लस में आ गया। इसका मतलब है कि आपको ये दिया हुआ था कि x minus one by x बराबर फोर, तब आपसे पूछ रहा है क्या, तो x square plus one by x square. अभी हम आपको बताया है कि अगर जो है, ठीक है, अगर आपको दिया हुआ रहे क्या, अगर दिया हुआ रहे, जैसे आपको समझा देते हैं कि x plus one by x, अगर इसका स्क्वायर करेंगे क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा एक ए स्क्वायर प्लस जो है बी स्क्वायर और प्लस जो है टू ए बी हो जाएगा। इसको इससे अगर काट लेते हैं, ठीक है, क्या बच जाएगा ये, तो डायरेक्ट आप निकाल सकते हैं कि x square plus one by x square बराबर जो हो जाएगा कितना, x plus one by x का स्क्वायर, और ये प्लस में है तो माइनस कितना हो जाएगा टू। इसको आप ध्यान रखेंगे। इसी टाइप से अगर माइनस रहता है, जिसे a माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, तो ये होता है एक्स स्क्वायर और प्लस में कितना, a square plus b square और माइनस जो है टू ए बी है। इसको इससे अगर काट लेते हैं तो क्या हो जाएगा ये, तो डायरेक्ट हो जाएगा x square plus one by जो है एक्स स्क्वायर अब बराबर कितना, ये हो जाएगा x minus one by x का होल स्क्वायर और ये माइनस है तो क्या हो जाएगा ये प्लस हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसी पे क्वेश्चन बनेगा। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे दिया क्या है कि x minus one by x बराबर अगर फोर दिया गया है तो क्या पूछ रहा है, पूछा ये जा रहा है कि x square plus one by x square का मान क्या होगा। तो क्या करना है कि अगर जो है माइनस में दिया गया तो प्लस स्क्वायर करके, मतलब इसका स्क्वायर करके क्या करना है, माइनस में दो कर लेना है, ठीक है, दो की प्लस करना है, दो प्लस करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये चार का स्क्वायर और प्लस में कितना है ये दो, यानी सोलह और प्लस दो कितना हो जाएगा ये अट्ठारह, यानी कि इसका जो आंसर होगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जो है कॉन्सेप्ट जो समझा रहे हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है, क्योंकि ये बैच जो है ना फाउंडेशन बैच है, तो इसलिए आपको बेसिक से जो है आपको पढ़ाया जा रहा है कॉन्सेप्ट के साथ, इसमें किसी प्रकार के कोई क्वेश्चन में जो है ना दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। देखिए चार नंबर क्वेश्चन जो दिया गया ये क्या है, तो ये आपका एल एस सी एफ और एल सी एम का क्वेश्चन है, ठीक है। किसका क्वेश्चन है, L C M S C F का। तो क्वेश्चन दिया हुआ क्या समझिए, क्वेश्चन दिया गया कि दो संख्याओं का लॉस, लॉस का मतलब एलसीएम, उसके मौसो मतलब महत्तम समापवर्तक मतलब एचसीएफ का बीस गुना है। लॉस और मौसो का योग कितना दिया गया, पच्चीस सौ बीस दिया गया। तो यदि उनमें से एक संख्या जो है अगर चार सौ अस्सी है तो पूछा जा रहा है दूसरी संख्या क्या होगी। इसका कॉन्सेप्ट समझिए, कॉन्सेप्ट क्या होता है। सो ध्यान रखना है कि दो संख्याओं का जो गुणनफल होता है ना वो बराबर किसके होता है, तो वो बराबर होता है उसका एचसीएफ और एलसीएम का। जैसे मान लेते हैं कोई संख्या ए है और दूसरा कोई संख्या क्या है बी है, इसका दोनों का जो गुणनफल होता है वो किसके बराबर होता है, तो उस संख्या का एलसीएम और गुने उस संख्या का क्या है एचसीएफ के बराबर होता है। बस ये ध्यान रखना है, इसी पे आपको इस टाइप क्वेश्चन बन जाएगा। इसी में बस थोड़ा बहुत जो है आपको घुमाएगा। जैसे आप मान लेते हैं कि यही में अगर चार नंबर चार दिया गया जैसे पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर उस संख्या का एलसीएम गुने उस संख्या का एचसीएफ। कभी कभी क्या करेगा कि इसी क्वेश्चन में ना आपको ये गायब कर देगा, जैसे मान लेते पहली संख्या गायब कर देगा और उसका एलसीएम और एचसीएफ रहेगा दिया हुआ, पूछेगा दूसरी संख्या क्या है, ठीक है। कभी दूसरी संख्या आपको दिया हुआ रहेगा और पूछेगा कि पहली संख्या और उसका दूसरी संख्या दिया रहेगा, कहेगा उसका जो है एचसीएफ क्या होगा, ठीक है। इस पैटर्न का जो है क्वेश्चन उसमें आपको दिया हुआ रहता है। तो कैसे उसको बनाएंगे, तो बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं। जैसे इस क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन दिया गया क्या है कि दो संख्याओं का एलसीएम, ठीक है। तो दो संख्या का एलसीएम यानी कि एलसीएम जो है, एलसीएम उसके एचसीएफ से कितना गुना है, एचसीएफ से कितना गुना है, तो यानी कि एचसीएफ का 20 गुना है। तो ये मान लेते हैं एलसीएम जो है इसका एचसीएफ का कितना गुना है, तो 20 गुना है। मान लेते हैं कि अगर एचसीएफ अगर एक रहा होगा तो एलसीएम कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। इसका ये क्या हो जाएगा, रेशियो हो जाएगा, ठीक है। अब कह रहा है कि एलसीएम और एचसीएफ, मतलब एलसीएम और एचसीएफ का जो योग है, ठीक है, यानी कितना है, यानी कि एलसीएम, एलसीएम और एचसीएफ, ठीक है, एलसीएम और एचसीएफ का योग दिया हुआ कितना, तो 2500 कितना है, 20 है। देख रहे हैं कि एलसीएम 20 है और एचसीएफ कितना है, एक है, तो 25 और एक कितना, 26, यानी 26 यूनिट का मान कितना दिया गया है, तो ये दिया गया इतना, ठीक है। इसको अगर आप जो है एलसीएम और एचसीएफ का योग जो है कितना है, 2520 है, तो आपसे पूछा जा रहा है कि उसका एक संख्या है तो दूसरी संख्या। पहले क्या करते हैं, हम एलसीएम और एचसीएफ निकाल लेते हैं, यानी कि 25 यूनिट का मान, ये 26 यूनिट का मान कितना, एक मिनट, 21 होगा ना यहाँ पे, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, ये 20 और एक कितना, 21, यानी 21 यूनिट का मान ये दिया गया। तो एक यूनिट का मान आप आसानी से निकाल सकते हैं। 2520 में क्या करना है कि 21 से भाग दे दीजिए, बहुत आसानी से आपको समझा देते हैं। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा ये एक यूनिट का मान, एक मिनट, 21 यूनिट का 21 से कम 21, 21 दुना कितना हो जाएगा ये 42, यानी कि एक यूनिट का मान जो हो जाएगा कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। एक यूनिट का मान कितना आ जाएगा, 20। तो इससे आपको पता चल गया कि यानी कि इसका जो एचसीएफ कितना होगा, तो एचसीएफ हो जाएगा कितना, एचसीएफ हो जाएगा कितना, एचसीएफ हो जाएगा 20, और इसका एलसीएम अगर देखेंगे तो एलसीएम कितना हो जाएगा, ये 400 हो जाएगा, ठीक है। तो अब आपको पता चल गया कि उस संख्या का एचसीएफ भी पता है, एलसीएम भी पता है, और पहली संख्या भी आपको दिया गया, तो दूसरी संख्या आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आप जो है इसको सीधा बैठा दीजिए इस पे। क्या बताएं कि दो संख्याओं का जो योग है ना, जैसे पहली संख्या आपको दिया हुआ है कितना, 480, और गुणे दूसरी संख्या बराबर उस संख्या का क्या, उस संख्या का एस एलसीएम और गुणे क्या हो जाएगा, एचसीएफ, बस काट देना है। ध्यान देना है कि बराबर का लेफ्ट साइड और राइट साइड आराम से कट जाता है, ठीक है। तो एक जीरो से एक जीरो काट काट लेते हैं इसको, ठीक है। इसको अगर काटेंगे हम।
एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, दो से काटेंगे कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा कितना, चौबीस हो जाएगा, ठीक है। चार से काटते हैं, देखिए एक यूनिट का जो मान दिया गया ना, एक यूनिट का मान कितना है, बीस है, एक सौ बीस है, तो एक सौ बीस अगर गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये यानी एच सी एफ जो होगा एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। और ये एल सी एम जो होगा, एल सी एम कितना होगा, तो यहाँ पे जो अगर एक सौ बीस से गुना करेंगे, ठीक है, बारह दूना चौबीस यानी कितना हो जाएगा, ये चौबीस सौ हो जाएगा। कितना होगा ये, चौबीस सौ हो जाएगा, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि एल पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर उस संख्या का एलसीएम गुने क्या हो जाएगा, एच सी एफ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो क्वेश्चन दिया गया कि एक संख्या कितना दिया गया, एक संख्या चार सौ अस्सी है और दूसरी संख्या आपसे पूछा जा रहा है, लेकिन उस संख्या का जो है एलसीएम दिया गया चौबीस सौ और एचसीएफ कितना, एचसीएफ कितना एक सौ बीस है। ये जीरो से ये जीरो काट लेते हैं, बारह चौका कितना अड़तालीस, इसको अगर काटें कितना, ठीक है, दूसरी संख्या हो जाएगा कितना छः सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको जो है ये समझ में आ गया होगा। फास्ट में आप लोग जो है इसको नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। देखिए पांच नंबर क्वेश्चन क्या है समझिए। ये जो आपका सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है और इस टाइप क्वेश्चन को हम कैसे बनाएंगे तो ध्यान देना है। यहाँ पे क्वेश्चन ये है पांच नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे जो है थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पे जो है पॉइंट होगा, माइनस नहीं है, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, ये पॉइंट है। दिया गया है कि 2.3 का होल क्यूब प्लस जो है 0.023 बट्टा में दिया गया है 2.3 का whole square minus 0.69 plus 0.09 किसके बराबर है ये आपको बताना है, ठीक है। ये जो है सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन है और इसका एक फॉर्मूला होता है, ठीक है। इसका फॉर्मूला हम आपको बताते हैं कैसे बनेगा। सो जैसे देखिए कॉन्सेप्ट समझिए कि जो आपको कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं उस कॉन्सेप्ट पे अगर आप समझ जाएंगे बहुत आसानी से क्वेश्चन जो है ना आप बना सकते हैं। जैसे इसमें दिया गया है कि आप देखिएगा कोई भी क्वेश्चन अगर A cube plus B cube के फॉर्मेट पे हो, ठीक है, ए क्यू प्लस जो है A cube plus B cube अगर फॉर्मेट पे हो तो कंफर्म है नीचे में जो होगा वो हो जाएगा A square minus A B और प्लस में कितना? बी स्क्वायर। ये फिक्स है कि ये आपको रहेगा ही, ठीक है। पहला ये कॉन्सेप्ट है कि अगर कोई question A cube plus A cube plus जो है बी क्यूब के फॉर्मेट पर हो तो नीचे में हर हाल में रहता है A square minus A B plus B square होता है। तो डायरेक्ट क्या करना है कि आप जानते हैं कि A cube plus B cube बराबर क्या होता है, तो ये होता है A plus B into A square minus A B और प्लस में क्या होता है बी स्क्वायर होता है, ठीक है। और नीचे क्या दिया गया तो नीचे आपको यही रहता है A square minus A B और प्लस क्या बी स्क्वायर। तो डायरेक्ट क्या करना है कि ये सी ए कट गया तो सीधा कितना लिखना है, तो देखना ये है कि अगर जो है ना सिर्फ A cube plus B cube अगर दिया हुआ है तो नीचे में हर हाल में आपको ये मिलेगा ही। तो डायरेक्ट सॉल्व नहीं करना है, डायरेक्ट क्या करना है कि आपको पता होना चाहिए कि अगर A cube plus B cube हो तो सीधा क्या करना है, दोनों को जोड़ देना, जोड़ कर मतलब ए प्लस बी का मान लिख देना है। दूसरा कॉन्सेप्ट समझिए, दूसरा कॉन्सेप्ट ये है कि अगर कोई क्वेश्चन ए क्यू माइनस जो ना बी क्यू के फॉर्मेट हो तो कंफर्म है कि नीचे जो होगा ए स्क्वायर प्लस में जो है ए बी और प्लस में क्या होता है ये बी स्क्वायर के फॉर्मेट पे होगा ये, ठीक है। तो उसको क्या करना है कि डायरेक्ट आप लिख जानते हैं कि A minus A cube minus B cube बराबर क्या होता है, तो ये होता है ए माइनस बी और इंटू क्या है A square plus B S A square plus A B और प्लस क्या होता है ये बी स्क्वायर होता है। उसके बाद नीचे में जो देख रहे हैं नीचे में क्या दिया गया तो ए स्क्वायर प्लस जो है ए बी और प्लस क्या होता है ये बी स्क्वायर होता है। यहाँ पर देखेंगे तो ये सी ए पूरा कैंसिल हो गया। तो डायरेक्ट क्या करना है आपको, यहाँ पे जो लिखा होता नहीं ये A cube minus B cube, तो डायरेक्ट आप क्या करेंगे इसको जो है यहाँ पे यहाँ ध्यान देना है कि अगर ये जो है अगर माइनस में होगा तो यहाँ पे ए माइनस बी कर देना, यहाँ पर प्लस में होगा तो ए प्लस क्या करना है बी करना है। ये आपका कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को अगर आप नोट कर लेंगे और समझ जाएंगे तो बहुत ही आसानी से क्वेश्चन को आप बना सकते हैं। जैसे क्वेश्चन में आप देख रहे हैं कि दिया हुआ है क्या है, बस क्वेश्चन में ये दिया गया कि 2.3 का होल स्क्वायर और प्लस में कितना है zero point zero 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 point zero two seven दिया गया। तो आप जो ना थोड़ा सा दिमाग लगा के इसको आप लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे ये, ये क्वेश्चन का देने का मतलब ये है कि ऐसे दिया गया 2 पॉइंट जो है 3 का क्यू और इसको आप लिख सकते हैं 0 पॉइंट, ये जो आपको दिया गया जीरो पॉइंट जीरो जीरो तो जीरो पॉइंट जीरो टू सेवन तो लिख सकते हैं आप कि जीरो पॉइंट जो ये क्या है तो ये 3 का क्या है क्यूब है। आप देख रहे हैं कि अगर 2 मतलब ए प्लस बी का मतलब ए क्यूब प्लस बी क्यू हो जाएगा। तो डायरेक्ट क्या करना है आपको इस कॉन्सेप्ट से डायरेक्ट क्या कीजिए, आप जोड़ लीजिए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि A square minus A B और प्लस में क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर है, तो डायरेक्ट क्या हो जाएगा, जोड़ लीजिए, यानी टू पॉइंट जो ना थ्री और प्लस जीरो पॉइंट थ्री कितना हो जाएगा, तो टू पॉइंट जो ना सिक्स इसका आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर जो है ए इसका आंसर हो जाएगा। यदि आपका अगर कॉन्सेप्ट ये पकड़ है ना तो क्वेश्चन आप सेकेंडों में हल कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर जो है छः। देखिए छह नंबर क्वेश्चन दिया गया क्या है, ये आपका प्रतिशत क्वेश्चन है और इस टाइप क्वेश्चन जो आपको मेंसुरेशन में भी मिलेगा, ठीक है, यानी क्षेत्रमिति में भी मिलेगा। क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चन को समझिए। क्वेश्चन में यह है, यदि किसी वर्ग, यदि किसी वर्ग की भुजा को 25% बढ़ा दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल जो है कितना बढ़ जाएगा। तो वर्ग का मतलब आप जानते हैं कि मेंसुरेशन वगैरह थोड़ा बहुत अगर पढ़े होंगे तो आप जानते हैं कि वर्ग का मतलब होता है कि प्रत्येक भुजा क्या होता है उसका बराबर होता है, ठीक है, जिसको हम स्क्वायर कहते हैं, ठीक है। स्क्वायर में क्या होता है कि जैसे ये है तो ये स्क्वायर है तो इसका प्रत्येक भुजा बराबर है, मतलब ये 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 और ये सब क्या है बराबर है, ये हो जाएगा स्क्वायर। तो अब क्वेश्चन करा है कि किसी वर्ग की भुजा को कितना बढ़ाना है, तो 25%, मतलब 25% अगर हम सबको बढ़ा देते हैं तो इसका क्षेत्रफल जो होगा वो कितना बढ़ जाएगा। तो ध्यान देना है कि मेंसुरेशन में क्वेश्चन पूछा जाता है और ये क्वेश्चन जो है ना आपको इसमें ही पूछा जाता है, किसमें, तो ये क्वेश्चन जो आपको प्रतिशत का क्वेश्चन है और परसेंटेज में भी आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। उसका पहले कॉन्सेप्ट समझिए, कॉन्सेप्ट हम कैसे इसको, इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए कॉन्सेप्ट आपको समझना है और एक ही कॉन्सेप्ट से ये पूरा क्वेश्चन जो है ना बन जाएगा। बहुत सारे टीचर जो है ना बहुत सारे कॉन्सेप्ट बताते हैं कि A B rule, A B rule क्या होता है, वो सब कुछ नहीं होता है, ठीक है। ध्यान देना है आप जो समझा रहे हैं उसको समझिए। सीधा ध्यान देना है कि अगर जो है आ, आपको भुजा का लंबाई कभी जो है ना आयत का लंबाई बढ़ा देता है, चौड़ाई बढ़ा देता है, कभी जो है ना आपका वृत्त का परिधि निकालना है त्रिज्या बढ़ा देगा, कभी ना शंकु, इस टाइप क्वेश्चन दिया रहेगा। सीधा ध्यान देना है कि अगर आपको रेशियो दिया हुआ है क्या, ठीक है, अगर आपको रेशियो दिया गया यानी कि आयत यानी क्षेत्रफल पूछा जाए, ठीक है, सिर्फ अगर आपको क्षेत्रफल पूछा जाए तो क्या करना है कि उसका स्क्वायर निकाल देना है, ठीक है। लेकिन आपको अगर आयतन पूछा जाए, ठीक है, यानी वॉल्यूम पूछा जाए तो क्या करना है कि इसका जो है क्यू कर देना है, ठीक है। अगर आपको जैसे एग्जांपल समझिए कि जैसे मान लेते हैं एग्जांपल है, ठीक है, जैसे आपको यही दिया हुआ है, एग्जांपल लेते हैं, एग्जांपल क्या डायरेक्ट क्वेश्चन ही बता देते हैं, ठीक है। बस ये ध्यान देना है कि आयत अगर क्षेत्रफल अगर पूछा जाए तो स्क्वायर करना और आयतन पूछेगा तो क्या करेंगे हम, क्यूब कर लेना है, ठीक है। डायरेक्ट समझिए क्वेश्चन कैसे बनेगा। क्वेश्चन करा है कि कोई एक वर्ग है उसका भुजा कितना परसेंट बढ़ा दिया जाता है, तो 25%।
सबसे पहला काम क्या करना, बढ़ा रहा है तो पर, प्लस लेंगे पच्चीस प्रतिशत का फ्रैक्शन मान कितना, तो एक बटा कितना होता है ये चार होता है। और ध्यान देना है कि नीचे वाला जो होता है ये होता है प्रारंभिक मान, नीचे वाला क्या होता है ये प्रारंभिक मान होता है। अगर नीचे वाला प्रारंभिक मान होता है, ऊपर वाला जो होता है ये क्या होता है, प्रतिशत रिजल्ट होता है। क्या होता है ये प्रतिशत रिजल्ट होता है। यहाँ पे आप देखेंगे तो अगर इनिशियल में, ठीक है, इनिशियल में अगर ये मान चार है तो ये प्रतिशत में क्या दिया गया यहाँ पे प्लस, तो ये क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो फाइनल कितना हो जाएगा ये, तो फाइनल जो हो जाएगा कितना ये पाँच हो जाएगा। ये क्या है, ये भुजा है, मतलब भुजा को ना, भुजा जो है कितना हो गया चार से पाँच हो गया। अब क्या पूछ रहा है कि उसका क्षेत्रफल में वृद्धि, तो पहले अगर क्षेत्रफल निकालना मतलब एरिया निकालना है तो एरिया निकालने के लिए क्या करना है, तो इस यानी भुजा को क्या बताएं कि स्क्वायर कर देना है। तो चार का स्क्वायर कितना होगा ये सोलह हो जाएगा और पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा ये पच्चीस हो जाएगा। आप देखेंगे कि सोलह से कितना हो रहा है पच्चीस हो रहा है, तो कितना बढ़ रहा है ये, ये बढ़ रहा है कितना नौ बढ़ रहा है। तो अब आपसे पूछा जा रहा है कि क्षेत्रफल जो बढ़ेगा वो कितना बढ़ जाएगा, यानी कितना परसेंट बढ़ जाएगा। तो जितना बढ़ रहा है या घट रहा है उसको ऊपर रखेंगे, किससे किससे ये, तो सोलह से, ठीक है। प्रतिशत निकालना है तो सौ से क्या कीजिए गुना कर दीजिए, चार से काटते हैं चार चौक सोलह, ये कितना हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस आठ है दो सौ पच्चीस नंबर कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस और भागा कितना चार, कितना हो जाएगा ये पाँच, नहीं छप्पन दशमलव कुछ हो जाएगा, ठीक है। यानी छप्पन दशमलव जो है दो पाँच प्रतिशत क्या हो जाएगा इसका आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर जो है ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट है। अगर इस तरीके का क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि किसी जो है शेप का अगर एक भुजा बढ़ा दिया जाता है तो आयतन पूछेगा, क्षेत्रफल पूछेगा तो क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे, और आयतन पूछेगा तो क्या करेंगे उसका क्यूब करेंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट आप लोग फास्ट में जो है इसको नोट कर लीजिए और इस टाइप क्वेश्चन आराम से बन जाएगा। जैसे किसी क्वेश्चन में आपको रहता दिया हुआ है, जैसे मान लेते हैं कि कोई क्वेश्चन है, ठीक है, और जैसे मान लेते हैं दिया हुआ है कि कोई एक आयत है, क्या है एक आयत है। अगर आयत का ना जैसे लेंथ है, ठीक है, लेंथ में कहेगा कि ना अगर 10 परसेंट बढ़ा दिया जाता है, ठीक है, और वृत्त यानी चौड़ाई में जैसे मान लेते हैं कि 20 प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है उसका एरिया में क्या फर्क पड़ गया। कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट क्या करना है कि 10 प्रतिशत का फर्क समान एक बटा दस, यानी इनिशियल में कितना था ये, इनिशियल में लेंथ था 10, ठीक है, और फाइनल कितना हो गया तो एक बढ़ गया तो ग्यारह हो जाएगा। उसका वृत्त कितना 20 प्रतिशत का मतलब एक बटा पाँच, यानी पाँच से कितना हो जाएगा छः हो जाएगा। तो आप क्या करना है, जो कट रहा है काट लेना, सीधा गुना कर दिया। दोस्त कट रहा है तो पांच बार में, दोस्त कट रहा है तीन बार में, कितना हो जाएगा पचे पच्चीस, ठीक है, कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा पच्चीस और कितना हो जाएगा तैंतीस। तो कितना बढ़ रहा है ये, तो आठ बढ़ रहा है, ठीक है। तो अगर आठ बढ़ रहा है कितना से, तो आठ बढ़ रहा है पच्चीस से, तो गुने कितना हो जाएगा एक सौ, मतलब कितना परसेंट हो जाएगा ये, ये हो जाएगा बत्तीस प्रतिशत, ठीक है। तो इस तरीका से क्वेश्चन को जो है ना आसानी से आप क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात।
देखिए सात नंबर क्वेश्चन दिया गया, ये भी आपका प्रतिशत क्वेश्चन है, ठीक है। और ये क्वेश्चन किस प्रकार से समझाते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि महेश जो है अपनी दादी के इलाज के लिए दिल्ली गया, पचास प्रतिशत जो है वो ऑपरेशन में खर्च किया और जो है पचा पच्चीस प्रतिशत दवा में, दस प्रतिशत यात्रा में एवं दस प्रतिशत जो है खान पान में पर खर्च कर दिया, ठीक है। तो कह रहा है कि अंत में उसके पास जो है कितना रुपया बच जाता है, तो उसके पास पाँच सौ रुपया बच जाता है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि कुल जो है वह कितने रुपया महेश लेकर गया था। इसका मतलब यह है क्वेश्चन में कि ये क्वेश्चन में ये कह रहा है कि कोई जो है एक व्यक्ति है महेश, और वो अपने दादी के इलाज करने के लिए कहाँ गया, वो दिल्ली ले गया। जब दिल्ली ले गया तो दिया गया यहाँ पर डाटा कि किस पे किस पे खर्च हो रहा है और लास्ट में कितना बच जा रहा है। तो आप जानते हैं कि इसका कॉन्सेप्ट समझिए कि जब भी अगर किसी क्वेश्चन, ठीक है, अगर किसी क्वेश्चन को आप प्रतिशत पे बनाते हैं तो प्रतिशत में हमेशा क्या करना है कि हंड्रेड परसेंट लेना है। कितना परसेंट? हंड्रेड परसेंट। लेकिन इसी को अगर फ्रैक्शन में अगर आप तोड़ेंगे तो फ्रैक्शन में जो है आपको वन लेके बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखते हैं कितना कितना खर्च किसमें हो रहा है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि 100 परसेंट उसके पास धन था, उसमें से 50 परसेंट खर्च कर दिया और 25 परसेंट, पचास पच्चीस कितना, पचहत्तर, पचहत्तर और दस कितना, पचासी, और पचासी और दस कितना हो जाएगा, तो पचासी और दस कितना हो जाएगा, पंचानवे। यानी कि उसके पास 100 परसेंट धन था, उसमें से खर्च कितना कर दिया, तो पंचानवे परसेंट खर्च कर दिया। तो अब उसके पास बचेगा कितना, तो पाँच प्रतिशत बच गया। लेकिन क्वेश्चन में करा है बच कितना रहा है, तो 500 बच रहा है, यानी 5 का मान जो दिया गया कितना, ये 500 प्रतिशत हटाते हैं तो बाएं साइड से, तो दाएं साइड में क्या हो जाता है, डबल जीरो हो जाता है, ठीक है। काट लेंगे तो जब काटेंगे तो कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा दस हजार रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दस हजार। यही जो होगा इसका आंसर, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लेकिन इसी क्वेश्चन को अगर आप ऐसे बनाएंगे, जैसे देख रहे हैं कि 100 परसेंट कोई भी चीज़ अपने आप में कितना होता है, 100 परसेंट, यानी मान लेते हैं कि उसके पास जो है पूरा सौ रुपया था, नहीं सौ परसेंट था, खर्च कितना कर दिया, तो खर्च कर दिया कितना, पंचानवे परसेंट खर्च कर दिया। उसका बचत जो है ना, आप कितना रुपया बच रहा है उसके पास, मात्र जो है पाँच परसेंट, ठीक है, और पाँच प्रतिशत बच रहा है, तो पाँच प्रतिशत यहाँ पे क्वेश्चन करा है कितना, पाँच सौ, पाँच प्रतिशत का मान कितना है, पाँच सौ है। तो कोई भी चीज कितना होता है अपने आप में, सौ परसेंट होता है। जब सौ परसेंट होता है तो क्या करेंगे यहाँ पे कि पाँच परसेंट का मान ये दिया गया तो सौ परसेंट का मान पूछ रहा है, तो यानी कि किस कितना गुना है ये, तो ये है आपका बीस गुना, ठीक है। इसका भी क्या करना है, बीस से गुना कर देना है, ये कितना हो जाएगा, सीधा दस हजार रुपया हो जाएगा, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर जो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको क्वेश्चन जो है ये सात नंबर समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ।
देखिए आठ नंबर क्वेश्चन जो है ये आपका किसका दिया गया, तो ये जो है क्वेश्चन डिस्काउंट का दिया है, ठीक है। तो डिस्काउंट का क्वेश्चन है, इसको समझिए, इसका कॉन्सेप्ट पे समझाते हैं कि कैसे क्वेश्चन को आप बना सकते हैं, ठीक है। ये जो है प्रॉफिट एंड लॉस और डिस्काउंट, यानी डिस्काउंट का क्वेश्चन है ये। डिस्काउंट का जो मतलब होता है ना, डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, छूट होता है। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, तो छूट होता है। यानी कि जो है छूट कैसे मिलता है, तो आपको ध्यान देना है यहाँ पे कि डिस्काउंट जब भी मिलता है ना वो एमआरपी पर मिलता है। एमआरपी का मतलब हो गया कि कोई भी वस्तु अगर आप खरीदते हैं तो उस पर जो लगा हुआ जो मूल्य होता है, ठीक है, लिखा हुआ जो मूल्य होता है उसी को हम क्या कहते हैं, एमआरपी। एमआरपी को हिंदी में मतलब जो है अंकित मूल्य या जो है सूची मूल्य भी इसको कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देना है कि एमआरपी यानी कि अंकित मूल्य यानी एमआरपी पर जो है डिस्काउंट दिया जाता है और डिस्काउंट इस पर अगर दे दिया आपको, ठीक है, जैसे मान लेते हैं कि अगर इस पर एमआरपी पर अगर डिस्काउंट दिया, ठीक है, अगर डिस्काउंट का मतलब माइनस होता है, डिस्काउंट अगर प्रतिशत दे दिया तो इसके पा इसके बाद जो बचता है वो क्या बचता है, तो सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य बच जाता है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना है और इस पर क्वेश्चन आप आसानी से बना सकते हैं। जैसे क्वेश्चन क्या दिया गया समझिए, क्वेश्चन ये दिया गया यदि किसी वस्तु को अंकित मूल्य, अंकित मूल्य का मतलब एमआरपी होता है, अंकित मूल्य से जो है पंद्रह प्रतिशत छूट पर खरीद लेता है। इसका मतलब यह है कि जितना उसका एमआरपी लगा हुआ था ना, उस पर क्या किया कि पंद्रह प्रतिशत छूट करवा कर वो क्या करता है, खरीद लेता है, ठीक है। तथा उस पर जो है अंकित मूल्य पर जो है दस प्रतिशत बट्टा देकर क्या करता है, बेच देता है। तो इस प्रकार जो है उसे कुल जो लाभ होता है, कितने का लाभ होता है, तो लाभ होता है कितने का, पांच रुपया का। तो क्वेश्चन आपसे पूछा ये जा रहा है कि उस वस्तु का जो अंकित मूल्य होगा ना वो क्या होगा, ये आपको बताना है। तो सबसे पहला काम क्या करना है कि डिस्काउंट जो दे रहा है ना, ठीक है, पहला जो डिस्काउंट वो खरीदवा रहा है, एक ही वस्तु को क्या कर रहा है, बार बार वो डिस्काउंट पे खरीद रहा है। तो सबसे पहला काम क्या करना है कि अगर पंद्रह प्रतिशत का डिस्काउंट ले रहा है, पंद्रह प्रतिशत का मतलब क्या हो जाएगा, तो पंद्रह प्रतिशत का जो मतलब होता है वो कितना होता है, तो तीन बट्टा बीस होता है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट के यहाँ पर दिक्कत होगा कि आखिर पंद्रह प्रतिशत का मतलब तीन बट्टा बीस कैसे हो जाता है। तो ध्यान यहाँ पर देना है कि किसी भी प्रतिशत को जब अगर आप फ्रैक्शन में चेंज करते हैं ना, ठीक है, तो क्या करते हैं कि सौ से भाग दे देते हैं, ठीक है, या एक बटा सौ से गुना करते हैं। जैसे पंद्रह प्रतिशत है, प्रतिशत हटाएंगे तो एक बटा सौ से गुना कर लेंगे, पाँच काटेंगे तो पाँच दिया पंद्रह और कितना हो जाएगा ये बीस पंचे सौ बराबर कितना हो जाएगा तीन बटा बीस हो जाएगा, ठीक है, ये होता है तीन बटा बीस। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो है पंद्रह प्रतिशत का डिस्काउंट दिया, तो डिस्काउंट दिया तो इसका मतलब नीचे वाला जो होगा ना, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा एमआरपी। नीचे वाला क्या होता है, तो नीचे वाला एमआरपी होता है, ठीक है। उसके बाद अगर देखेंगे तो ये जो होता है ना, ये होता है प्रतिशत रिजल्ट, ठीक है, प्रतिशत रिजल्ट होता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये एमआरपी जो है।
एमआरपी अगर बीस रुपया है उस पर जो है तीन पर तीन रुपया का जो डिस्काउंट लेके जो क्या करता है वो बेच देता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये क्या करता है कि तीन रुपया डिस्काउंट लेकर क्या करता है वो खरीद लेता है, ठीक है। तो खरीद लेता है यानी दुकानदार इसको क्या करता है बेच देता है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कितना, सत्रह हो जाएगा, ठीक है। अब फिर क्या कर रहा है कि क्वेश्चन कर रहा है कि अंकित मूल्य पर जो है डिस्काउंट दे रहा है कितने का, यानी कि जो अंकित मूल्य है ना उस पर वो डिस्काउंट देकर बेच देता है कितना में, यानी कि दस प्रतिशत डिस्काउंट। दस का मतलब होता है कितना, एक बट्टा दस होता है, यानी एमआरपी जो है, एमआरपी अगर दस रहा होगा ना तो उस पर कितना का, यानी डिस्काउंट जो मिल रहा है कितना का, तो एक का मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो होता है आर जो लिखते हैं ये क्या होता है, तो प्रतिशत रिजल्ट होता है, ठीक है। प्रतिशत रिजल्ट का मतलब होता है प्रतिशत में क्या कर रहा है उसका परिमाण यहाँ होता है। यहाँ पे आप देखेंगे ये जो है बीस, ये कितना है एमआरपी दस, यानी कि दस प्रतिशत, दस रुपया एमआरपी, उस पर एक का डिस्काउंट दे दिया तो कितना बेचेगा ये, तो ये बेचेगा कितना में, नौ में। तो यहाँ पे आपको समझना है कि क्या कर रहा है कि एक ही वस्तु को ना बार बार बेच रहा है, एक ही वस्तु क्या कर रहा है बार बार बेच रहा है, यानी उस वस्तु का जो एमआरपी होना चाहिए ना वो सेम होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर एमआरपी कितना है, तो एमआरपी यहाँ पे बीस है और यहाँ पर कितना है दस है। तो इसमें क्या करना है कि अगर दो से गुना कर लेंगे ना तो क्या हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना बीस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा नौ दूना अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आ गया। तो अब देख रहे हैं कि पहले बेच रहा था कितना में, पहले बेच रहा था सत्रह में, अब कितना में बेच रहा है अट्ठारह में। तो कितने का प्रॉफिट कमा रहा है, यहाँ पे हम देख रहे हैं एक का प्रॉफिट कमा रहा है, लेकिन क्वेश्चन में करा है उसको प्रॉफिट कितने का हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है पांच का, मतलब एक यूनिट का मान कितना दिया गया, तो पांच रुपया दिया गया। तो आपसे क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि वस्तु का जो अंकित मूल्य है वो कितना है, यानी एमआरपी पूछा जा रहा है। तो एमआरपी हम देख रहे हैं कितना यूनिट है, बीस यूनिट है, एक का मान कितना पांच, तो बीस का मान कितना हो जाएगा, तो एक सौ हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि इसका जो आंसर जो हो जाएगा वो एक सौ रुपया, यानी एक सौ रुपया जो है इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन जो है आपको समझ में आ गया होगा और साथ में जो है कॉन्सेप्ट भी आप लोग को क्लियर होते जा रहा होगा, ठीक है। देखिए मुख्य रूप से जो है अगर मेरा उद्देश्य रहता है कि कॉन्सेप्ट क्लियर करवाना, अगर कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो जाए तो कैसे भी क्वेश्चन घुमाएगा तो उसको आप आसानी से इसको बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। देखिए क्वेश्चन नंबर नौ जो दिया गया ये आपका पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, ठीक है। किसका क्वेश्चन है ये? ये क्वेश्चन जो है आपका पार्टनरशिप। पार्टनरशिप का मतलब होता है साझेदारी, और साझेदारी होता किससे है?
साझेदारी का मतलब होता है कि कम से कम उसमें दो लोग रहता है, ठीक है। कम से कम पार्टनर का मतलब होता है कम से कम दो लोग या अधिक से अधिक ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन कम से कम जो है दो लोग होता है। जैसे समझाते हैं आपको पार्टनरशिप होता क्या है। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे कि कोई जो है ना अगर एक बिजनेस स्टार्ट करना है या कोई दुकान खोलना है, ठीक है, अगर इसमें जो है ना कुल मिला के कुछ पैसा लगा लगता है लेकिन एक व्यक्ति के पास नहीं रहता। जैसे मान लेते एक के पास है और एक इसके पास ना कुछ पैसा है और कुछ जो है क्या करता है कि दूसरा व्यक्ति को पार्टनर बना लेता है और दोनों मिलकर क्या करता है कि इसमें जैसे इन्वेस्ट करता है, ठीक है, मतलब इसमें जो निवेश कर देता है, तो दोनों मिला के जो निवेश कर देता है तो यही एक दूसरे क्या हो जाएगा, ये पार्टनर हो जाएगा, ठीक है। और इसमें कुछ ऐसा पार्टनर होता है जो सिर्फ पैसा लगाता है और कुछ ऐसा होता है जो काम करता है, कुछ ऐसा होता है जो दोनों काम करता है, पैसा भी कर देता है काम भी करता है। यहाँ पे समझना है कि क्वेश्चन कैसे बनाएंगे। क्वेश्चन दिया गया है कि प्रभात और जो है कुमार, यहाँ पे जो है ये होगा, ठीक है, यानी प्रभात और कुमार ने क्रमशः जो है अट्ठारह हजार रुपया और बयालीस हजार रुपया लगाकर क्या करता है कि एक दुकान खोलता है। एक वर्ष के अंत में उन्हें कुल मिलाकर जो है बाईस हजार रुपया का लाभ हुआ। मतलब एक वर्ष के बाद, ध्यान देना यहाँ पे कि पार्टनरशिप में मेन जो ध्यान रखना है वो टाइम का, ठीक है। तो एक वर्ष के बाद जो है कुल मिलाकर प्रॉफिट जो कमाता है कितने का, यानी बाईस हजार रुपया का प्रॉफिट कमाता है। तो उसने प्रभात को, ठीक है, तो उसने जो है प्रभात को लाभ के रूप में कितनी राशि प्राप्त हुई है। क्वेश्चन क्या है समझिए। क्वेश्चन में दिया गया कि प्रभात और कुमार ने मिलकर एक दुकान खोला और दुकान में जो पैसा जो इन्वेस्ट करता है प्रभात कितना, तो अठारह हजार और कुमार जो है बयालीस हजार रुपया लगाकर दुकान खोलता है और एक वर्ष के बाद जब हिसाब करता है तो पता चलता है कि बाईस हजार रुपया का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। जब बाईस हजार रुपया का प्रॉफिट हुआ तो इसमें आपसे पूछा ये जा रहा है उसमें से प्रभात का जो है वह कितना रुपया हिस्सा मिलेगा। तो ध्यान ये देना है कि इसका कॉन्सेप्ट समझिए कि कॉन्सेप्ट होता क्या है, ठीक है। पूरे पार्टनरशिप आपको जो कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं उसी से बन जाएगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट ये होता है कि आपको देखना है कि लाभ, ठीक है, लाभ बराबर जो होता है पूंजी गुने समय, ठीक है। क्या होता है ये, पूंजी गुने क्या होता है, समय होता है। लाभ बराबर क्या होता है, पूंजी गुने समय होता है, ठीक है। इसी को ध्यान रखना है, इसी पे जो सारा बन जाएगा। कभी कभी क्या करता है कि आपको पूंजी का रेशियो निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो पूंजी का रेशियो जो बराबर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, लाभ का रेशियो और बट्टा में क्या हो जाएगा ये समय का रेशियो, ठीक है। पूंजी का रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, लाभ का रेशियो और बट्टा क्या, समय का रेशियो। कभी कभी जो है आपको क्या करेगा कि यहाँ पे जो है समय निकालना पड़ेगा, तो समय का रेशियो बराबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, लाभ का रेशियो और बट्टा में क्या, पूंजी का रेशियो।
ये तीन जो है पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट क्या कि अगर आपको लाभ का रेशियो निकालना है तो लाभ का रेशियो बराबर होता है पूंजी का रेशियो गुने समय, यानी कितना रुपया कौन जो लगाया और कितना समय के लिए रहा है, ठीक है। तो वो दोनों को जब गुना करें तो किसके बराबर होगा, पूंजी के बराबर। अगर आपको पूंजी का रेशियो निकालना है, ठीक है, अगर पूंजी का रेशियो निकालना है तो पूंजी का रेशियो बराबर हो जाएगा लाभ का रेशियो बट्टा समय का रेशियो। और थर्ड अगर हम देखेंगे तो थर्ड जो आपको दिया गया समय, ठीक है, तो समय का रेशियो बराबर जो होता है लाभ का रेशियो बटे पूंजी का रेशियो, ठीक है। तो इस तरीका से आप जो है रेशियो निकाल लेंगे, उसके बाद जो क्वेश्चन में रहेगा दिया हुआ उस टाइप से हम उसको बना लेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या पूछ रहा है। इसमें पूछ रहा है कि लाभ का, ठीक है, लाभ का बंटवारा निकालना है, तो लाभ का रेशियो निकालना है। सबसे पहले क्या करना है, आगे आपको जो है ना पढ़ाएंगे जब टॉपिक बाय टॉपिक और चैप्टर बाय चैप्टर आपको पढ़ाएंगे तो रेशियो चैप्टर में पढ़ाएंगे। तो रेशियो का जो योग होता है वो किसके बराबर, तो हमेशा जो है टोटल के बराबर होता है। यहाँ पर देखेंगे कि पहले रेशियो निकालते हैं, लाभ का रेशियो बराबर क्या होता है, पूंजी का रेशियो गुने समय का रेशियो। कभी कभी ध्यान रखना है कि कभी कभी जो ना समय दोनों का सेम रहता है, सेम का मतलब बराबर, ठीक है। जब समय अगर दोनों का अगर बराबर हो इस समय से हमको कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो रेट क्या हो जाएगा कि जो लाभ का रेशियो होगा ना वो पूंजी का रेशियो, और जो पूंजी का रेशियो होगा वो किसके बराबर होगा, लाभ के रेशियो के बराबर हो जाएगा। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों का जो समय जो है ना, समय कितना है, एक एक साल है। मतलब दिक्कत यहाँ पर स्टूडेंट का तब होता है कि जब अगर क्वेश्चन में ये कहे कि एक तीन महीना के लगाया, बी छह महीना के लिए और सी जो है आठ महीना के लिए, तब आपको जो है गुना करना पड़ेगा। लेकिन जब का जब टाइम अगर सबका सेम होना, जब टाइम अगर सबका अगर बराबर दिया गया हो तो क्या करना है कि सीधा पूंजी का रेशियो जो है लाभ का रेशियो और लाभ का रेशियो पूंजी के रेशियो के बराबर हो जाएगा। यहाँ देखते हैं एक प्रभात है और एक क्या है, कुमार है, ठीक है। प्रभात जो इन्वेस्ट करता है मतलब पूंजी जो लगाता है वो कितना लगाता है प्रभात, तो प्रभात लगाता है अट्ठारह हजार रुपया, ठीक है। उसके बाद जो है कुमार कितना लगाता है, तो बयालीस हजार रुपया लगाता है। क्योंकि दोनों का टाइम क्या है, यानी एक साल के बाद जो ना बराबर, मतलब ये एक साल तक दोनों का रहता है, इसलिए टाइम क्या है कांस्टेंट है, इसलिए टाइम से मतलब नहीं है, ठीक है। अब क्या करना है कि इसका रेशियो निकाल लेते हैं, तीन जीरो से तीन जीरो और इसको काटेंगे कितना से, छह से, तो छह त्रिक कितना हो जाएगा अट्ठारह और कितना हो जाएगा छह सते बयालीस, यानी कि ये जो पूंजी का रेशियो जो होगा कितना, तीन अनुपात सात, और यही पूंजी का रेशियो ने किसके बराबर हो जाता है, ये प्रॉफिट का रेशियो के बराबर हो जाता है, ठीक है। और आपको ये बताया कि प्रॉफिट का जो रेशियो जो होता है ना वो किसके बराबर होता है, तो प्रॉफिट का रेशियो जो है इन्वेस्ट के रेशियो के बराबर, या इन्वेस्ट का रेशियो जो है प्रॉफिट का रेशियो के बराबर हो जाता है। तो अब क्या बताएं कि रेशियो का योग ना टोटल के बराबर होता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कुल मिला के उसको जो लाभ मिलता है, लाभ कितना रुपया मिलता है, तो बाईस हजार, मतलब दोनों का योग कितना हो जाएगा, तीन और सात कितना, दस, यानी दस यूनिट का मान क्वेश्चन में कितना दिया गया, तो बाईस हजार दिया गया। कितना दिया गया ये बाईस हजार। तो एक का मान कितना हो जाएगा, तो एक का मान हो जाएगा कितना, बाईस सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये, तो बाईस सौ रुपया हो जाएगा। तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, तो बाईस सौ रुपया हो जाएगा। तो आपसे क्या पूछ रहा है, तो आपसे क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि उसमें से प्रभात का हिस्सा बताना है, ठीक है। तो प्रभात का हिस्सा कितना यूनिट है, तीन यूनिट है, तो बी बाईस हजार बाईस सौ गुने तीन बराबर कितना हो जाएगा ये, तो छियासठ सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये, तो छियासठ सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है, ऑप्शन नंबर बी जो है हो जाएगा क्या, इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा और ये क्वेश्चन भी जो है आप समझ गए होंगे, ठीक है। यानी कि इसका आंसर जो होगा नौ नंबर का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, और ये क्वेश्चन जो है आपका दिया गया है, ये क्वेश्चन नंबर दस जो है ये मेंसुरेशन क्वेश्चन है, ठीक है। ये जो है क्षेत्रमिति क्वेश्चन यानी कि मेंसुरेशन क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है समझिए। क्वेश्चन दिया गया कि एक आयत की चौड़ाई लंबाई का कितना है, तो चार बट्टा पांच गुनी है, एवं उसका क्षेत्रफल जो है 180 वर्ग सेंटीमीटर है, तो इसकी जो है परिमाप बताना है। जैसे आपको पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट समझिए। कॉन्सेप्ट क्या है कि आयत के बारे में कम से कम आपको पता होना चाहिए कि आयत होता क्या है, ठीक है। तो आयत अगर हम देखेंगे तो इस टाइप का होता है, ठीक है, यानी कि उसका ये लेंथ होता है, ये क्या होता है, ब्रीथ होता है, यानी कि चौड़ाई होता है, यानी कि ये लंबाई, ये क्या हो जाएगा इसका लंबाई, और ये क्या हो जाएगा इसका चौड़ाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो है किसका किसका चर्चा है, तो क्षेत्रफल का और परिमाप का। तो ध्यान देना है कि आयत का जो क्षेत्रफल होता है ना, आप बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे कि आयत का क्षेत्रफल जो होता है लंबाई गुने क्या होता है, चौड़ाई होता है। और इसका जो है परिमाप का देखेंगे तो परिमाप बराबर होता है तो टू इंटू लंबाई प्लस क्या होता है, ये चौड़ाई होता है, ठीक है। तो ये दोनों है, ठीक है, यही दोनों से रिलेटेड इसमें क्वेश्चन है, तो इसलिए यही बताते हैं। जब आपको जो है चैप्टर बाय चैप्टर आपको पढ़ाएंगे उसमें पूरा डिटेल से जो है आपको पढ़ा देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया कि एक आयत की लंबाई जो है चौड़ाई का, एक आयत की चौड़ाई लंबाई का कितना है, इतना है। तो देखिए क्वेश्चन में कहा कह रहा है समझिए, यानी कि उसका जो है ब्रीथ, यानी कि चौड़ाई जो है, यानी ब्रीथ जो है लेंथ का कितना है, तो लेंथ का कितना है चार बट्टा कितना ये पांच गुनी है। अगर हम देखेंगे इसमें कि लेंथ और ब्रीथ का अगर रेशियो देखेंगे तो लेंथ और ब्रीथ का रेशियो क्या हो जाएगा, तो लेंथ हो जाएगा कितना चार और ब्रीथ कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा। रेशियो का कॉन्सेप्ट होता है ये। इसका अगर रेशियो देखेंगे तो कितना हो जाएगा, लेंथ का पांच अनुपात कितना हो जाएगा ये चार हो जाएगा। अब क्वेश्चन कर रहा है कि इसका क्षेत्रफल, ठीक है, क्षेत्रफल कितना दिया गया ये, अब यहाँ पर क्या करना है कि आपको समझना है, डायरेक्ट इसको गुना नहीं कर देना है, ठीक है। दोनों गुना करेंगे और गुना करने के बाद जब भी कोई अगर रेशियो में दिया हुआ है और गुना करने के बाद क्या करना होता है कि उसका जो है क्षेत्रफल निकालने के लिए आप क्या करते हैं कि बाद में ना क्षेत्र एक यूनिट का मान निकालने के बाद स्क्वायर रूट निकालना होता है। लेकिन आपको पहले बेसिक समझाते हैं और फिर जो है बताएंगे रेशियो पे क्वेश्चन कैसे बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर जो ये मान लेते हैं एक्स है तो ये हो जाएगा फाइव एक्स, ये कितना हो जाएगा फोर एक्स हो जाएगा, ठीक है। और हम जानते हैं क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई, यानी कि दोनों क्या करेंगे आप गुना कर लेंगे। जब गुना करेंगे तो पांच गुना चार कितना हो जाएगा बीस, और x गुना एक्स बराबर कितना हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर, यानी बीस एक्स स्क्वायर का मान कितना दिया क्वेश्चन में एक सौ जो है अस्सी दिया गया। इसको जब काटेंगे तो x का मान एक्स स्क्वायर का मान कितना आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर का मान आ जाएगा कितना नौ, तो x का मान क्या हो जाएगा स्क्वायर रूट नौ बराबर कितना हो जाएगा ये तीन, यानी x का मान हो जाएगा तीन। तो अब अगर आप निकालेंगे इसका लेंथ, तो लेंथ कितना हो जाएगा तो पांच गुना तीन कितना पंद्रह हो जाएगा। आप इसका निकालेंगे कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा कितना बारह हो जाएगा, ठीक है। यानी कि लेंथ आपको पता चल गया कि पंद्रह है और वृत्त कितना है बारह है। तो आपसे क्या पूछ रहा है कि उसका परिमाप, ठीक है। और आपको बता चुके हैं कि परिमाप बराबर क्या होता है, तो परिमाप बराबर होता है टू इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ, ठीक है। तो दो और लेंथ और ब्रेथ को जोड़ेंगे कितना पंद्रह और बारह कितना हो जाएगा सत्ताईस, यानी सत्ताईस गुना कितना हो जाएगा चौवन, ठीक है। चौवन जो है सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चौवन सेंटीमीटर ऑप्शन नंबर कौन जाएगा, तो ऑप्शन नंबर जो है डी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीका से क्वेश्चन को आप यहाँ पे बना सकते हैं कि x मान के, क्योंकि जब भी कोई क्वेश्चन दिया रेशियो में, रेशियो का मतलब होता है कि सबसे छोटा मान, रेशियो का मतलब क्या होता है सबसे छोटा मान होता है, ठीक है। आगे इसमें अगर हम देखेंगे इसको जो है रेशियो पे डायरेक्ट हम कैसे बना सकते हैं, तो डायरेक्ट इसको रेशियो पे बनाएंगे तो तुरंत बन जाएगा। कैसे बनेगा तो समझिए यहाँ पे देखिए रेशियो पे बनाएंगे तो क्वेश्चन क्या दिया हुआ था कि ब्रीथ जो है ना, कि ब्रीथ जो है लेंथ का कितना है चार बट्टा कितना है पांच है। लेंथ और ब्रीथ का रेशियो देखेंगे तो कितना हो जाएगा पांच अनुपात कितना चार, और इसका एरिया पूछ रहा है तो एरिया बराबर होता है दोनों का क्या गुणनफल, यानी कितना हो जाएगा ये बीस, और बीस का मान क्वेश्चन में एरिया कितना दिया गया तो एक का मान कितना हो जाएगा तो एक का मान हो जाएगा नौ, और लास्ट में क्या करना अगर रेशियो नहीं लेते तो एक यूनिट का मान जो आएगा ना वो क्या करना है आपको ना स्क्वायर रूट निकालना, तो तीन हो जाएगा, एक का मान तीन, तो आप निकाल सकते हैं ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कितना।
यहाँ पे जो आप निकालेंगे तो एक का मान तीन तो पांच का मान पंद्रह हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बारह, वही आ गया यहाँ पे पंद्रह और बारह, तो डायरेक्ट आप जो निकाल सकते हैं कितना आएगा, ऑप्शन नंबर डी यानी चौवन हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जो है लेक्चर समझ में आ गया आ गया होगा और ये कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों आज क्लास में बस इतना ही रखते हैं, ठीक है। ये जो है फर्स्ट जो है डेमो क्लास था, ये डेमो क्लास जो है ना कैसा लगा है, ठीक है, तो आप जो है उम्मीद करते हैं कि आप लोग को जो है बहुत ही अच्छा लगा होगा। ये डेमो क्लास लगातार जो है तीन डेमो क्लास मिलेगा, उसके बाद जो है कंटिन्यू बैच जो है ना नंबर सिस्टम हम इसमें स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज क्लास में इतना ही, और इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर दस हो गया, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह से जो है हम अगले क्लास में देखेंगे। जिस तरह से आज क्लास हुआ है वैसा ही जो है लगातार जो है तीन डेमो क्लास मिलेगा, उसके बाद जो है कंटिन्यू जो है एप्लीकेशन पे बैच जो है आपको मिल जाएगा, ठीक है।